नवश्कार स्वागत आपकर निउस्वल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल्तियागी और आप देखे हमारा खास पुलिटिन अभी अभी खबरों करों कर लेते हैं उत्राखन के लालकुए नगप अंचायत पर फिर एक बार धिस्टचार का रोप लगा है बता दे सूबे के जीरो टॉलरेंस पी एचडी सरकार में लगाता बिस्टचार के मामले उजागर हो रही हैं और ऐसे में नगप अंचायत के पूर्व सभासर जाहिद अली ने निर्मान कारे में हुई कई अन्यमित्ताओं को लेकर नगप अंचायत बिस्टचार का आरोप लगाते हुए मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी को लिखिच शिकायती पत्र भी सौपा है आपको बता दें कि जीला जिस सरक निर्मान में अन्यमित्ता का आरोप लगाय जा रहा है उसका उद्धातन कुछ दिन पहले नगप अंचायत अध्यक्ष और अधिशाशी अधिकारी की तरफ से ही किया गया था चेंदर भागा नदी के पास एक होटल के किनारे अचानक 13 फुट लंबा अजगर निकलने से परचको और स्थानी लोगों में हटकम मच गया सूचना मिलते ही मौके पहुंचे वन करमशारियों ने अजगर को पकर कर जंगल में छोड़ दिया बता दे कि होटल में ठहरे परटको और स्थानी लोगों ने अचानक नदी किनारे अजगर को देखा पहले तो अजगर को देखने के लिए लोग उसके करीब पहुंचे और फोटो भी लेने लगे लेकिन जैसे ही अजगर ने खलकी सी हरकत क्या करी कि लोग और परटक महापर मौजूद जो थे वो सभी डर गए जिसके बाद सूचना वन विभाग को दी गई और वन करंचारियों ने बताया कि अजगर की लंबाई 13 फोट है और संभवत नदी के बहाव के साथ अजगर आबादी वाले शेत्र में पहुंच गया है साथ ही बताया कि अगर समय रहते अजगर को नहीं पक्रा जाता तो बड़ा खादसा हो सकता था क्योंकि जाच में पता चला है कि अजगर भूका था कोरोना की दूसरी लेहर का कहर कम होने के बहाद अब जादतर राज्चों में स्कूल कॉलेज़स खोले जा रहे हैं और इसी बीच दिल्ली में भी स्कूल कॉलेज़ों को दुबारा खोले जाने पर विचार किया जा रहा है इस मुद्धे पर उप राजपाल अनिल बैजल की अध्यक्षिता में शुक्रवार को दिल्ली आप्दा प्रवंदन प्राधिकरन की एहन बैटक हुई इस दोरान उन्होंने अधिकादियों को व्रस्तत योशन तयार करने के लिए एक विशिश समीति गठित करने का निदेश भी दिया डीडियमे की इस बैचक में मुख्य मंत्री अर्विन केशिवाल, उप मुख्य मंत्री मनीसी सोदिया, दिल्ली के स्वास्थम मंत्री, सातेंद्र जैन, परिवहन मंत्री, केलाश गहलोत, एम्स के निदेशक, डॉक्टर रंदीब गुलिर्या, नीती आयो के सदसे, विनोत क कुमार पॉल और राष्ट्रिय रोग नियंतरन केंद के निदेशक, डॉक्टर सजीद सिंग, आईसी अमार के महानिदेशक, डॉक्टर बलराम भार्गव और राष्ट्री आप्दा प्रबंदन पाधिकरन के सदसे, कृष्ण वत्स भी मौझूद रहे, बता दे उपोख्य बैचक हुई, जिसमें मौझूद रहने वाले आर्ट लाग से ज़्यादा अभी भावकों में से 90 पीजी ने दोबारा स्कूल खुले जाने का समर्थन किया है तो बतारे, देश में पिछले करीब एक से डेर साल से स्कूल बन है, ऐसे में एक बाग फिर से दिल्ली में स्कूल कॉलेजों को खुलने पर विचार किया जा रहा है, जिसको लेकर ये एहम बैचक की गई है जीटीयमे की तरफ से और ज्यादा तर अभिभावकों की बैचक में यही राय रही कि अभि स्कूल और कॉलेजों को खोल दिया जाना चाहिए देश के प्रतेश्टित भारतिय प्रद्योगी की संसान में दाखिले के लिए आयुचित होने वाली इंजीनिरिंग प्रवेश्ट परिक्षा जेई मेंस के परिणाम शुक्रवार को घोशित कर दिये गए हैं राश्य परिक्षा जेई के मुताबिक 17 उमीद बारों ने परिक्षा में 100% हासिल किये हैं और बता दे कि वेलावली वेकेंच के अलावा उतरप्रदेश से पाल अगरवाल और अमेया सिंगल शामिल हैं पहिएंटिये ने एक उफीशल स्टेट्मेंट में कहा है कि भाराष्ट के बार प्रभावित जिल्वे जैसे की कोलापूर, पालगर, रतंखडी, रायगर, सांगली और संतारा के 1899 उमीद बारों की परिक्षा 3 और 4 अगन्त होजा 21 को आजजित की गई थी उमीद बार 25 और 27 जुलाई को परिक्षा में उपस्तित नहीं हो सके तेंटिये के मताबएक जेई मेंज परिक्षा के लिए गुल 7 लाग से ज्यादाओं मीद बारों ने पंजिकरन किया था ये परिक्षा देश और विदेश के 334 शहरों में 915 परिक्षा केंद्रों पर आयुजित की गई थी बतादे बहरीन, कोलंबो, दोहा, दुबई, काटमांदू, कोलालंपुर, लागोस, मसकट, रियाद, शारजा, सिंगापूर और कुएक जिस शहरों में भी इस परिक्षा का आयुजिन किया गया था, साथी ये परिक्षा अंग्रेजी, हिंदी, गुच्राती, अस्मिया, बंगाली, कंणन, मरियालम, मराथी, उरिशा, पंच्चाबी, तमिल, तेल्गू और उर्दू समेत, कुल 13 भाषाव में आयुजित की गई थी, जिसके नतीजे भुशित हो भारतिय महिला होकी टीम ने टोक्यो ऑलम्पिक में लगतार तीन हार ज्यलने के बाद सभी को चौकाते हुए सैमि फाइनल तक का सपर्टे किया था, ये पहला मौका था कि जब भारतिय महिला होकी टीम ऑलम्पिक में इस मुकाम तक पहुंची थी, वही सैमि फाइनल मुकाबले के अर्जुंटीना से, दो एक सिहारते के बाद महिला टीम कांसे पदक का प्ले ओफ मुकाबला भी खाल गई, जिसके बाद टीम के कोच शार्टे मारिन ने अपने पद से स्थीपधी दिया है, बता दें, भारतिय महिला होकी टीम के कोच शार् प्रसेक्शन की प्रसेक्शन सब भी कर रहे हैं और ये उनके कड़े प्रसेक्शन का नतीज़ा है कि फार्ते महिला टीम ने अउस्ट्रेलिया जैसी बड़े टीम को हरा कर सेमी पानल में अपनी जगा बना ली थी मंद्रप्रदेश में आज प्रधान मंतरी गरीव कल्यान अन्य जोचना कारक्रम का आउजविन किया जा रहा है मतादेश कारक्रम को प्रधान मंतरी नरेंद मोदी संबोधित करेंगे पी-म सुबा ग्यारा बजे वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये लभार्तियों के साथ माच्वी करेंगे और इस योजना के पारे में बड़े पैमाने पर जागरुपता पैदा करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक व्यापक अभ्यान भी चुलाय जा रहा है ताकि कोई भी पात्र व्यक्ति छूट ना पाए साथे प्रिधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योच्र के तहट मंद्यप्रदेश में चार करोड से ज्यादा लवार्तियों को 25,000 से ज्यादा उचित मुल्य की दरों को निश्चुल्क राशन मिल रहा है और बतादे सबसब मंद्यप्रदेश, फ्यरा जिपार, बंगू बाई पचे और मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान विपस्तित रहेंगे और इस कारक्रा में उत्राखंट माचल प्रदेश और नाचल प्रदेश असंत्रिपुरा और गोवा के मंत्री और खाते शुर्त के अधिकारी भी भाग लेंगे तो बता दें आज MP में प्रदान मंत्री गरीव कल्यान अनि जोचना का कारक्रम आयोजित किया जाएगा और सुबा ग्यानी की करीब एक खंटे का भी कम समय बचवा है 11 बज़े वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जुड़ेंगे इस कारक्रम के तहट और सभी लाबार्तियों से बात चीप भी करेंगे हालाकि शिवरा सिंग चोहार एंपी के मुख्यमंत्री भी इस कारक्रम में मौझूद रहेंगे प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अंग्यूजना कारक्रम पर पूर्द मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बार्ट किस्तिती का शिक्र करते हुए सवाल ठाए हैं पूर्द मुख्यमंत्री कमलनाथ ने शुक्रवार को बयान जुरारी कर कहा है कि राज्ये के गौालियर चंबल संभाग साइद कई जिले भीशन बार की चपेट में हैं कई चोटे चोटे बड़े और पुल पुलिया भी पहच चुके हैं शेत्यों के राष्टे राजमार्ग साइद कई सड़के ओ खड़ चुकी हैं और धस्त हो चुकी हैं साथी कई मकान पूरी तरह से उच्छति ग्रस हो गए हैं वहीं फस्ते बरबाद हो गई हैं पशूखानि भी पहुची है और लोगों की ग्रस्ती का पूरा सामना इस समय बार के पानी में बह चुका है समान ऐसे में लोगों के आस नहीं थम रखी है और लोगों का सब खुश बरबाद हो चुका है उन्होंने आगे कहा कि प्रदेश संकट में है और शिवरा सका प्रदेश में साथ अगस को भव्य तरीके से अनमोहसब मनाने की तैयारियों में जुटी हुई है वही राशन दुकानों को गुबारे लगा कर भव्य तरीके से खोडिंग्स पोस्टर लगा कर सजाय जा रहा है लोगों को निमंतरन बाते जा रहे हैं साथी प्रभात फेरिया निकाली जा रही हैं और पूरी सरकार इस योशन के तैयारी में लगी हुई है वहीं दूसी तरफ प्रदेश का बड़ा हिसा बार की चपेट में है और अभी आवशकता है बार विफजे हजारों लोगों के जीवन को बचाने की साथी राहत और बचा कारे में तेजी लाने की आधार भत सरंचनाओं के पुना निर्मान की लेकिन ऐसे में सरकार इस और ध कारे करम का आउजन किया जा रहा है वहीं दूसी तरफ पूर्ड मुख्यमंत्री कमल नात ने पीम मोदी पर और मद्यप्रदेश सरका पर निशाना सादा है उन्होंने कहा है कि जहां मद्यप्रदेश के तमाम जिले समय बार की चपेट में हैं लोग परिशान हैं लोग के ग काल रही हैं फोर्डिंग्स लगा रही है लेकिन सरकार की समय सबसे बड़ी और पहली प्रात्मिकता लोगों की मदद करना होना चाहिए था लेकिन इस समय सरकार की कारेक्रम कर रही है जमुकश्मी के बरगाओं के मोच्वा इलाके में सुरक्षबलो और आतंक्यों के बीच मुर्भेर हो गई इस मुर्भेर में एक अग्यात आतंकवादी को ठेख कर दिया गया है इसके बाद से एके 47 राइफर और एक पिस्टल भी परामन्त हुई है बता दे घाटी में आतंक्यों के खिलास सुरक्षबलो का उपरेशन लगातार जारी है कूफिया जानकारी के अधा पर सुरक्षबलो द्वारा मोच्वा इलाके में सर्च उपरेशन चलाय जा रहा था तभी इलाके में चिपे आतंक्यों ने अचानक पारिंग शुरू कर दी इसके बाद जवाब में सुरक्षबलो ने भी पारिंग की अब दोनों ओर से गोली बारी चल रही कै इससे पहले जम्बू कश्मी के राजवरी जिले में शुक्रवाग और सुरक्षबलो और आतंक्वादियों के बीच होई मुर्धे में दो आतंक्वादी मार किरा थे जिसके बाद जम्बू शेत्र के अतेरिक्त पुलिस महानिदेशक मुकेश सिंग ने कहा था कि ये तीन चार आतंक्वादियों का एक समू है जिन में से दो विदेशी आतंक्वादी हैं हमें लगता है कि कश्मीर से सहरा हैं सिंग ने बताया कि सुरक्षपल जिले के वंच शेत्र में पिश्व एक महिने से आतंक्वादियों के समू की तलाश कर रहे थे हमें संबन में थाना मंजी से जानकारी मिली और अवन शेत्र में आतंकवादियों तक पहुँचते ही मुटभेड शुरू हो गई साथी अधिकारियों ने बताया कि आतंकवादियों ने सुरक्षा बलो पर कोली बारी करनी शुरू कर दी साथी सुरक्षा बलो ने भी जवावी कारवाई की और राज़ौरी की कुले सदिक्षक शीमा नवी कस्वा अभ्यान की निगरानी भी कर रही है तो बता दें सुरक्षा बलो को ये बड़ी काम्याबी हाथ लगी है राज़ौरी जिले में मुट भेड के तौरान दो आतंकवादियों को सुरक्षा बलो ने मार किराया है पिछले एक महिने से सुरक्षा बलो का वन शेत्र में लगातार सर्च ओपरेशन चल रहा है आतंकवादियों की लगातार सुरक्षा बल तलाश कर रहे है जिसके बाद ये बड़ी सपलता सुरक्षा बलो को मिली है और दो आतंकवादियों को सुरक्षा बलो ने मार किराया है केंद्रे क्रिशी कानूनों का विरोध कर रहे किसानों की ओर से आयुज़ेत किसान संस्यद में तीन विवादस पत कानूनों को निरस्त नहीं करते कोले कश प्रवार को सरकार के खिलाब अविश्वास प्रस्ताफ लाया गया सेयुक्त किसान मोशा ने ये जानकारी दी है बता दे सकेम ने कहा कि सरकार के खिलाब एक अविश्वास प्रस्ताफ लाया गया है और ये प्रस्ताफ इस सत्य पर आधारिक था कि देश भर में लाखों किसानों के शांती फून विरोध के बावजूद भी उनकी मांगों को और किसानों की मांगे पूरी नहीं की जा रही है इसलिए लगातार किसान किसान संसत भी चला रहे हैं जनतमंतर पर जिस तरह से देश में संसत का मौनसून सत्र चल रहा है उसी तरश पर किसानों की किसान संसत जनतमंतर पर चल रही है और लगातार पिछले आर्च महिने से क किसान प्रदर्शन कर रहे हैं सरकार के खिलाफ किसानों की मांग है कि अगर इन्हें पूरा नहीं किया जाएगा तो प्रदर्शन लगतार जारी रहेगा सरकार के खिलाफ किसानों का ये अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है एक तरफ किसानों का अक्रोज सरकार के खिलाफ लगाताथ बढ़ता जा रहा है किसानों का अंदोलन खतम कोने का नाम नहीं लिए रहा है महीं दूसरी और विपक्ष भी किसानों का समधन लगाताथ कर रहा है कॉंग्रेस वेपूर वध्यक्ष राहूल गांदी और कई अन्य विपक्षी नेता हुने शुक्तुवार को दोपहर जनता मंतर पर पहुंच कर तीनों केंद्रिय क्रिशी कानूनों के खिलाप अंदोलन कर रहे किसानों के साथ एक जुटता प्रकच की बता दें किसान संगर्षनों द्वारा आयोजित किसान संसद में भाग लेने के लिए लेने के बाद राहूल गांदी ने कहा कि विपक्षी पार्टियों ने किसानों के प्रती अपना पूरा समर्थन चताया है और तीनों नए क्रिशी कानूनों को निरस्त करने पर तूर दिय दिया है उन्होंने कहा कि अगर विपक्षी दल किसानों के मुद्दे को लेकर इमांदार होते तो संसद में चर्चा करते उन्होंने ये भी कहा कि सरकार इस विशे पर चर्चा के लिए तया है तो वतादे लगातार विपक्ष के नेता किसान संसद को अपना समर्थन दे रहे हैं और इसी में कल राहूल गांदी भी जनतर मंतर पकिसानों के बीच पहुँचे ते अपना समर्थन देने के लिए क्रिशी कानूनों को निरस्त करने पर जोड़ लगातार दिया जा रहा है और इसी लिए कल तमाम विपक्षी पाथियें विपक्षी नेता जनता मंतर पकिसान संसर्थ में पहुंचे तेज राखुर गांदी ने भी अपना किसानों को समर्थन दिया था आज टोक्यो ओलम्पिक्स में फिर से भारत को पदक की उमीद है जी हाँ अथलेटिक्स वे ओलम्पिक पदक के इंतिजार खतम करने के लिए आज नीरत चोप्रा पर देश की निगाहें टिकी होई खैत अरसर पिछले 100 साल का इंतिजार खतम करने के लिए भाला फेक के फाइन में नीरत चोप्रा आज दम दिखाएंगे तो बता दें चोक्यो ओलम्पिक्स में लगातार भारत के खिलारी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और ऐसे में नीरत चोप्रा पर आज सब देश की निगाहें टिकी होई हैं और आज 100 साल का इंतिजार खतम हो जाएगा भाला फ को उमीद है कि आज भारत एक पदक अपने नाम कर लेगा नीरत चोप्रा पर देश भर की निगाहें हैं दरसल पिछले कई दिनों से भारत को कोई ना कोई मेजल मिल रहा है इसी उमीद में आज सब की निगाहें नीरत चोप्रा पर हैं कि नीरत आज चोक्यो ओलम्पिक में अच्छा प्रदर्शन करेंगे और हो सकता है नीरज को पदक आज मिल जाए सौ साल का इंतिजार जो है वो आज खतम हो सकता है सेरम इंस्टिट्यूट के सीओ अदाप कुनावाला ने ग्रह मंत्री हमें शाह से शुक्रवाद को मुलाकात की बता दे प्रह मंत्री से मुलकात के बाद उन्होंने कहा कि सरकार हमें समर्थन दे रही है हमारे और सरकार के पीच कोई वित्य संकर जैसी स्थिती नहीं है हम कच्छे उतपादों को बढ़ाने पर जोर दे रही है साथ ही अदार ने कहा कि हम केंद्र और प्रधार मंती नरीन मोडी के शुक्र कुछारती है उनकी तरफ से और योगिक इसतर पर वैक्सीन उतपादन की श्रमता को बढ़ाने के लिए बड़ी मदद मिल रही है साथ ही को वैक्सीन के उतपादन पर अदार पुनावारा ने कहा कि इसे डी डी आई की मंस्दूरी में के लिए भी भीचा गया है वहीं अदार पुनावारा ने कहा कि वैक्सीन अक्टूबर तक लॉंच कर दिये जाएगी साथ ही इसकी दो डोजसी लोगों को दिजाएगी वहीं कीमतों पर अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं और जैसे ही इसे लॉंच करतीया जायगा लोगों को सूछना दे दिजाएगी बतादें साल 2022 के छमाई तक इसे बच्चों के लिए भी लॉंच कर दिया जाएगा वहीं वैक्सीन की श्रमता को बढ़ाने पर काम लगता चल रहा है साथी सिरम इस्टिटूट ओफ इंजिया ने अमेरिका इस्टिट नो वैक्स कमपनी के को वैक्स वैक्सीन के अपात कालिन उप्योग के लिए भी आवेदन किया है साथ ही अमेरिका इस्तित नो वेक्स का सिरम इंस्टिटूट आफ इंजिया के साथ वेक्सिन निर्मान को लेकर समझवता भी है ऐसे में सिरम इंस्टिटूट ही कोविशील्ड वेक्सिन पर ही बनती है बताने को भी शील्द ही देश में व्यापक इस तर पर वेक्सीन उत्पादन कर रही है रोश्नबाद इससे तो वंदना कर्टारिया के घार पर बदाई देने वालों की कतास हमने का नाम नहीं ले रही है यहाँ वहीं जब अब कुछ संसाय भी इसकड़ी में आके आई हैं आपको बता दें कि ग्राफिक एरा परिवार की तरव से भारते महिला होकी टीम की वंदना कर्टारिया के परिवार को उत्राखन और भारत का गौरव बढ़ाने के लिए 11 लाख रुपे की धनराशिक का चेक भीट किया गया है सिर्फ यहीं नहीं ग्राफिक एरा परिवार की ओर से ये भी धोशना की गई है कि वंदना का तारिया की आगे के स्टड़ी के लिए ग्राफिक एरा परिवार इस संभव मदद भी करेगा जिससे की आने वाले समय में उत्राखन की बेटी भारते टीम के ल उत्रकंट सरकार में महिला और बाल विकास मत्री रेखा आर्या के पती पप्पू गिर्धारी के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया गया है बरेली के बहुचर्चित जैन दंपत्ती खत्याकान मामले में कोर्ट ने कतिस साल बार एन बी डबलू जारी किया है साथी गैर जमानती वारंट जारी कोने के बाद पूर्ट में पेश ने प्लीन अन्य आरोपी आवला के बजरुदीन भत्ता के नरेश और पदायू के जगदीश को जेल भीस्या गया है कि आदेश अपर सत्र नियादीश अब्दूल कयूम ने किया है बता दे के पपो गिर्दारी एक ऐसा नाम है जो एक बाद फिर्स तूर्ख्यों में आ गया है 31 साल पहले बरेली के शेहर कोतवाली खानश्येत रुके सिवल लाइन्स इलाके में जैन दमपत्ती के निर्मापत्या करती गई थी और इस पूरे मामले में अगयात में शेहर कोतवाली में मुकद्मान दर्श कर दिया गया था पुलिस की चानबीन के बाद इस मामले में पुलिस ने 11 लोगों के नाक सामने आये थे जिसमें से एक नाम गिर्दारी लाल शाहा और उर्फ पपो गिर्दारी का भी था तब से ये मामला कोट में विचार धीन था जिसके बाद अब उनके खिलाफ वारंट चारी कर दिया गया है तो बता दें रेखा आ रहा के पती के खिलाफ ये वारंट चारी किया गया है 31 साल पुराना यह मामला है दरसल बदायो में एक जैन दमपति की खत्याकांच का यह पूरा मामला है जहां पर 01 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्श किया था कई लोगों के खिलाफ लेकिन 01 इस पूरे मामले में सामने आय थे जिसमें से एक नाम रेखा आर्यके पती का भी साम आए था जिसके बाद अब वारंट जारी कर दिया गया है और ऐसे में बता दें पपो गिर्दारी के नाम पर वारंट जारी किया गया है और 31 साल से मामला पूर्ट में जार धीन था जिसके बाद अब वारंट जारी किया गया है ऐसे में कई नाम सामने आये थे और 11 लोगों के कोरोना के पहली और दूसी लहर में महराश्ट की ही देश का सबसे संक्रमित राज़े रहा है यहां अभी तक 5000 से ज्यादा केस सामने आ रखी है और इसी बीच नासिक से एक और चौकाने वाली खबराई है दरसल यहां कोरोना के डेल्टा वेरियंट के 30 संक्रमित मरीज मिले हैं इससे पहले महराश्ट की पूरे में भी डेल्टा प्लस वेरियंट से संक्रमित दो मरीज मिले थे नासिक जुला स्पताल के सरजन डॉक्टर केशोर श्री निवास ने बताया कि नासिक में डेल्टा वेरियंट के 30 लोग संक्रमित मिले हैं जबके 28 ग्रामेंट शेतरों से हैं उन्होंने बताया कि इन लोगों के रिपोर्ट जिनोम सिक्वेंसिंग के लिए फूर लैब भीची कई थी वहाँ इन लोग डेल्टा वेरियंट संक्रमित पाया गये थे साथी वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन के पताबिक अब तक 135 देशों में तेजी से संक्रमित पहलान बढ़ारे टेशों में बीटा वेरियंट के केस मिले हैं जबके 182 देशों में daung स्में वहीं डब्लू एक्टो की मतावी 162 देशों में कोरोना के एलपा वेरिंट के से साम दे उन रही हैं यह सबसे पहले भरत मीं ही पाया गया था तो बतारे एक सो पैते देशों में डेल्टा वेरियंट पूरी तरह से पैल चुका है और कोरोना के डेल्टा वेरियंट ने हर किसी की चुन्ता बढ़ा दी है इस बुलेटिन में फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहे हैं नीज्वाल इंडिया